उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में जब भोकाल सीरीज़ की कॉमिक्स आती थी तो काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय थी। उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे के समर्स में इन सब सीरीज़ का बेसब्री से इंतज़ार रहता था, खासकर कि जो टाइटल कवर पे आप देख रहे हैं आठ रुपये मूल्य वाली। कदम स्टूडियो का आर्टवर्क बेमिसाल था उस उस दौर में कॉमिक्स इंडस्ट्री का। उस दौर में करीब दो सौ, तीन सौ या करीब मान के चलते पाँच सौ ऐसी कॉमिक्स बुक आई जो बेमिसाल रही। I think Indian comics industry का उन्नीस सौ संतानवे से लेकर के 2002 तक का जो समय है वो गोल्डन पीरियड कहा जाता है। संजय गुप्ता, मनीष गुप्ता, कदम स्टूडियो इसके शिल्पकार हैं इस कॉमिक्स से। दुर्गमा देवताओं का राजा इंद्र का सिंहासन और विलक्षण हीरो का हार, यही दो वस्तुएं जो विकास नगर की सुंदरता को सोने पर सुहागे का काम करती हैं। इन्हीं कारण अद्भुत नगरी कहलाता है विकास नगर। लेकिन इंद्र के सिंहासन और हीरो के द्वार के साथ साथ आज विकास नगर में स्थापित हो गई है एक और विलक्षण वस्तु, और वह है वह विशाल स्वर्ण घंटा जिसे नाम दिया गया अखंडनाद। जब अखंडनाद बजता है तो उसकी आवाज़ संपूर्ण राजधानी में सुनाई देती है। टनाक। राजधानी के समस्त निवासियों के कानों में अखंडनाद की आवाज़ मात्र एक आवाज़ के रूप में पहुंचती है, टनननन टननन। लेकिन विश्व रक्षक भोकाल के कानों में वह आवाज़ दहकती सलाखों के भांति प्रवेश करती है और उसे सचेत करती है कि किसी को उसकी मदद की आवश्यकता है। इसलिए उसे अपना सुख, अपना आराम त्याग कर वहाँ पहुँचना है जहाँ पर स्थित है अखंडनाद। टनननन टनननन टननन। विकास नगर के इस नागरिक को हमारी मदद की आवश्यकता है, परंतु यह तो अचेत हो गया और यह बुरी तरह घायल भी है। इसकी दशा बता रही है कि इस पर कोई घोर विपदा आई है जिससे निपटने के लिए इसे मेरी आवश्यकता है। लेकिन वह विपदा क्या है वह यही बता सकता है, इसलिए सर्वप्रथम मुझे इसे लेकर पहुंचना होगा राजवैद्य के पास। इसकी चेतना शीघ्र अतिशीघ्र वापस लौटनी चाहिए राजवैद्य जी। ठीक है महाबली, आप, आप महल वापस लौटिए। जैसे ही इसकी चेतना वापस लौटेगी मैं आपको इसकी सूचना दे दूंगा। दूसरी क्षण भोकाल के चेहरे पर जो भाव आए थे वे चट्टान सी कठोरता लिए हुए थे। जब तक इसकी चेतना वापस नहीं लौट आती मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगा। अगर मैं इस समय वापस लौट गया तो मेरा वह वचन मिथ्या हो जाएगा जो अखंडनाद स्थापित करते समय विकासनगर की प्रजा को मैंने दिया था।
विकासनगर के हर नागरिक को भोकाल यह अधिकार देता है कि किसी को भी किसी कैसी भी समस्या के लिए भोकाल की मदद की आवश्यकता हो तो वह इस घंटे को बजा दे। इस घंटे की आवाज़ पर भोकाल तुरंत पहुंचेगा और घंटा बजाने की वाले की हर समस्या का समाधान अविलंब करेगा, बिना किसी पक्षपात के। विकासनगर की माटी की सौगंध खाता है भोकाल की अगर वह ऐसा नहीं कर पाएगा तो कभी शस्त्रों को हाथ नहीं लगाएगा, राजनीतिक और पारिवारिक जीवन से संन्यास ले लेगा। अपने उसी वचन और सौगंध की लाज रखने के में प्रयासरत हूँ मैं, और मेरा यह प्रयास सफल रहा तो सेनापति प्रमाण कुमार के पुत्रों जैसे अपने विरोधियों को शांत करने के साथ साथ उन हजारों युवकों के हृदय में राष्ट्रभक्ति और प्रेम की ज्वाला प्रज्वलित करने में सफल हो जाऊंगा जो प्रगति के नाम पर भटक रहे हैं। रोगी की चेतना लौट आई है महाबली। राजवैद्य की आवाज़ भोकाल के विचारों के आकाश से निकलकर कर्तव्य के धरातल पर ले आई। आप कौन हैं श्रीमान, और आपको मेरी किस मत प्रकार की मदद की आवश्यकता है? मैं विकास नगर का एक गरीब किसान हूँ महाबली, और मैं आपसे अपनी रोजी रोटी की सहारा अपनी फसल बचाने में मदद करना चाहता हूँ। रुधे हुए इस गले से वह सब कुछ बताता चला गया वह किसान, जिसे सुनने के बाद एक क्षण भी वहाँ नहीं रुका भोकाल। निश्चिंत हो जाइए, भोकाल बचे या ना बचे, परंतु आपकी फसल अवश्य बचेगी। तुरंत ही उड़ चला था वह महाबली, और उसकी मंजिल थी वह जमीन जिस पर मौजूद किसी के कठोर परिश्रम को कोई मात्र अपने खेल के लिए बर्बाद करने पर तुला था। इस हरे भरे स्थान पर पाषाण की क्रीड़ा करने में बड़ा ही आनंद आ रहा है। तुम्हारा यह आनंद शोक में बदल जाएगा दुष्टों, अगर तुम इसी क्षण खेत से बाहर निकलकर नहीं भाग गए तो। ओह, हमारी क्रीड़ा में एक और मानव विघ्न डालने चला आया है। तुझे शायद पता नहीं कि कुछ देर पहले हमने ही एक मानव को ऐसा मारा था कि वह अपने प्राण लेकर भागा था, परंतु हम इसको बचाने के लिए नहीं बचाने नहीं देंगे, क्योंकि हम इसका शीश काटकर उससे क्रीड़ा खेलेंगे। आह, भीषण था वह प्रहार, और शीघ्र ही वह प्रहार भोकाल के क्रोध को ज्वालामुखी की भांति भड़काने के लिए काफी था। मेरे शीश का क्रीड़ा के लिए अवश्य उपयोग करना दुष्टों, अगर अपने शीशों को अपने धड़ों पर बचाए रख सको तो। जिस खेती को बर्बाद करने पर तुले थे वे राक्षस, उसे उनके लहू से सींच कर वापस लौटा था वह सभी की मदद करने का वचन लेने वाला, और उसकी इस वचनबद्धता का सभी को लाभ मिल रहा था।
साथ ही भोकाल की कीर्ति को भी लाभ मिल रहा था। हमारे मददगार भोकाल की जय जय। दिन रात भोकाल की कीर्ति बढ़ रही थी। इसी के साथ साथ बढ़ रहा था भोकाल की कीर्ति से ईर्ष्या करने वाले उसके शत्रु, जिनमें आज एक नया नाम जुड़ा था और वह नाम था दुर्गमा। ब्रह्मांड के दुर्गम से दुर्गम स्थानों पर जाकर मैं सही सलामत लौट आया, परंतु मेरा नाम कोई नहीं जानता, जबकि भोकाल जैसे तुच्छ मानव को महाबली, विश्व रक्षक और न जाने कितने ही नामों से अलंकृत किया जा रहा है। ऐसा क्या है भोकाल में? क्या वह मुझसे भी भयंकर दुर्गम स्थानों से वापस लौट कर आ सकता है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। दुर्गमा जिन दुर्गम स्थानों से होकर आया है, वहाँ से भोकाल क्या उसका देवता भी वापस नहीं आ सकता। या शायद आ सकता है, नहीं आ सकता, क्योंकि वह मेरे जैसी शक्तियों का स्वामी नहीं है। मैं वायु की भी की गति से भी अधिक तेजी से ब्रह्मांड में कहीं भी आ जा सकता हूँ। सूक्ष्म, अति सूक्ष्म रूप धारण कर सकता हूँ। जब चाहूँ जिसके चाहूँ शरीर में प्रवेश कर सकता हूँ। तभी तो कहता हूँ, जहाँ मैं जा सकता हूँ वहाँ भोकाल कभी भी नहीं जा सकता। नहीं, ऐसा भी हो तो हो सकता है कि भोकाल मुझसे भी अधिक और विलक्षण शक्ति के स्वामी हो। नहीं, ऐसा नहीं होता तो वह विश्व रक्षक और महाबली कैसे कहलाता। अपनी सकारात्मकता और नकारात्मकता के विचारों में घिरे रहने की बुरी आदत में उलझा हुआ अद्भुत प्राणी दुर्गमा जब किसी परिणाम पर नहीं पहुंच पाया तो उसने लिया वह निर्णय। मैं ऐसा करता हूँ कि भोकाल की परीक्षा ले लेता हूँ। अगर भोकाल मेरी परीक्षा में खरा उतरा तो महाबली और विश्व रक्षक वही रहेगा, और अगर वह हार गया तो इन खिताबों का एकमात्र उत्तराधिकारी बनेगा दुर्गमा। और भोकाल की परीक्षा लेने में मेरी वह पोटली काम में आएगी जिसे मौजूद है उस विचित्र एवं अद्भुत वस्तुओं का विलक्षण खजाना, जिसे मैंने अति दुर्गम स्थानों से प्राप्त किया है, जहाँ जहाँ से मैं होकर वापस लौटा हूँ। मेरी पोटली के खजाने में एक मोटी है पतालू नामक यह सर्प, जो भोकाल की परीक्षा लेने के लिए एकदम उपयुक्त होगा। दुर्गमा ने अपने हाथ में थमे उस विचित्र सर्प को एक भवन की तरफ उछाला और फिर अति सूक्ष्म धारण कर तेजी से एक, एक तरफ बढ़ निकला। अब मुझे अपने मातृ अब मुझे अपने मतलब के शरीर की खोज करनी है।
रात को सन्नाटे भरे अंधकार के कलेजे में, वातावरण के कलेजे को चीरती हुई गई अखंडनाद की आवाज़। हाँ तक बनी। और अब विकासनगर का बच्चा बच्चा जान चुका था कि वे इस घटना के बचने के पीछे एक ही जिम्मेदार आया था। और अब विकासनगर का बच्चा बच्चा जान चुका था कि इस घंटे को बचाने के लिए के एक ही अर्थ था। हम तो रहते तो किसी की मदद को आवश्यकता है भोकाल को। सेनापति प्रवीण कुमार जिसके संकेतों पर विकासनगर की समस्त सेना नाचती है। जिसके संकेतों पर विकासनगर की समस्त सेना नाचती है उसे मेरी मदद। जिस तरह से भोकाल पटकता है, ये कछुआ टाइप का जो प्राणी रहता है, ये बड़ा मुझे जमा था। ये इसमें एक एक को चुनौती दे दे करके भोकाल हरा देता है। ये दुर्गमा कॉमिक्स के बारे में मैं बता रहा हूँ। संतानवे अंठानवे के आसपास आई थी। संतानवे अट्ठानवे आई थिंक दो हज़ार के आसपास आई थी। तो मैं जहाँ तक अपलोड कर चुका हूँ उसके बाद मैं दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर अखंडनाद सेनापति प्रवीण कुमार बजाता रहता है। अचानक भोकाल वहाँ पहुँच जाता है। उसके बाद आगे की स्टोरी, आगे की मैं आपको बताता हूँ। सेनापति प्रवीण कुमार की जो समस्या थी उससे उसने भोकाल को बताई थी और दिखाई भी थी। सने सने काल के गाल में तरफ बढ़ते अपने इन युवा पुत्रों के लिए मुझे तुम्हारी मदद की आवश्यकता है महाबली। क्या हुआ इन्हें? उत्तर वहाँ मौजूद वैद्य ने दिया, इन्हें पतालू नामक भयंकर और विचित्र सर्प सर्प ने ढस लिया है महाबली। इसके अत्यंत तीक्ष्ण विष से इन दोनों युवकों के शरीर मोम की भांति पिघलने स्टार्ट हो गए हैं और शीघ्र ही इन्हें दवाई नहीं उपलब्ध हुई तो इन्हें बचाना असंभव होगा। कहाँ मिलेगी इसकी काट? वहाँ जहाँ उसे साक्षात देवता भी लेकर नहीं आ सकते हैं। जिस कार्य को देवता भी नहीं कर पाते उसे कभी कभी मनुष्य अपने सच्ची लगन और साहस के बल पर कर देते हैं। इसलिए वैद्य जी निसंकोच उस स्थान के बारे में बताइए जहाँ इस विचित्र सर्प के विष की काट मिल सकती है। पाताल की गहराइयों में स्थित कच्छ नगरी में इसकी काट मिलेगी महाबली, इस भयानक तीन मुखी सर्प के रूप में जिसकी आंखें दहकती अंगारे की भांति लाल होगी।
और सारा शरीर हल्दी की भांति पीला होगा, उस सर्प का नाम कंकालू है। वह भी अत्यंत विषधारी सर्प है, परंतु उसका विष इस पतालू नामक सर्प के विष की काट है। अगर दस दिन की अवधि के अंदर इन युवकों को कंकालू सर्प से डसवा लिया जाए तो इनके प्राण बच सकते हैं। अगर ऐसा है वैद्य जी तो पताल की गहराइयों से निकलकर कंकालू सर्प धरा पर आएगा और उसे धरा पर लाऊँगा मैं। दृढ़ता के प्रताप से दमक रहा था उस महाबली की ललाट, जबकि धूर्तता चमक रही थी इस वैद्य के चेहरे पर, जिसके शरीर के अंदर सूक्ष्म रूप धारण किए मौजूद था दुर्गमा। मेरी योजना सफल हो गई। भोकाल द्वारा मेरे द्वारा तैयार की गई परीक्षा देने के लिए निकल पड़ा है, परंतु वह इस परीक्षा में कदापि उत्तीर्ण नहीं हो सकता, क्योंकि मेरे बताए जिस स्थान पर भोकाल जा रहा है वह अत्यंत दुर्गम स्थान है और ऐसे दुर्गम स्थान से मात्र दुर्गमा ही वापस लौट कर आ सकता है, भोकाल नहीं। प्रहारा की मदद से बना यह आवरण मेरी इस जल यात्रा में अत्यंत लाभकारी सिद्ध हो रहा है, क्योंकि इसमें सांस लेने के लिए आवश्यक वायु तो है ही, साथ ही साथ जल में मौजूद सैकड़ों संकटों से निपट लेने की क्षमता व मजबूती भी है। आवरण की जिस क्षमता और जिस मजबूती पर भोकाल प्रसन्न हो रहा था, और वह उस टक्कर के सामने धरी की धरी रह गई। भड़ाक। भीषण था वह टकराव जिसने भोकाल की चेतना छीन ली थी। तभी वह ना तो टकराव के कारण को देख सका और ना ही देख सका उन कई हाथों को जिन्होंने उसके अचेत शरीर को संभाल लिया। जैसे ही भोकाल की चेतना वापस लौटी, वैसे ही वह उछलकर पैरों पर खड़ा हो गया। ओह, ये मैं कहाँ हूँ? तुम इस समय कच्छप नगरी में हो मैं और कच्छप नरेश कच्छप राज के समक्ष हो आगंतुक। ओह, अथाह जल के बीचों बीच बसी कछुआ मानवों की उस अद्भुत नगरी को देखकर स्तब्ध रह गया भोकाल। भोकाल की उस स्तब्धता को कच्छप नरेश ने तोड़ा। तुम्हें यहाँ पर बंदी बनाकर लाया गया है आगंतुक। जिस समय तुम अचेत थे, हमारे वैज्ञानिकों ने तुम्हारे शरीर और मस्तिष्क का अध्ययन करके तुमसे संबंधित प्रत्येक जानकारी हासिल कर ली है और पता लगा लिया है कि तुम्हारा संबंध पृथ्वी के मनुष्य जाति के प्राणियों से है। ओह, तभी तो हम तुम्हारी भाषा में तुमसे बात कर रहे हैं और तुम्हारी बात समझ पा रहे हैं। आपका कहना सही है कच्छपराज, मेरा लक्ष्य आपकी नगरी ही थी, परंतु मेरा उद्देश्य आपको हानि पहुंचाना नहीं है। तो फिर क्या है तुम्हारा उद्देश्य? भोकाल ने अपना उद्देश्य बताया तो गंभीर स्वर में बोला वह कछुओं का राजा, कंकालू सर्प को प्राप्त करने का तुम्हारा उद्देश्य वास्तव में पवित्र है, परंतु फिर भी तुम इस नगरी में आकर दंड पाने के अधिकारी तो हो ही गए हो, परंतु हमारी नगरी में दंड का प्रावधान नहीं है, अपितु दंड के तौर पर तुम्हें हमारे पराक्रमी योद्धा से युद्ध करना होगा और हारने पर अपनी मृत्यु को स्वयं मरण करना होगा।
क्षमा करें कच्छप नरेश, मैं यहाँ युद्ध करने नहीं बल्कि शांति से कंकालू सर्प को लेने आया हूँ, इसलिए मेरी युद्ध लड़ने की कोई इच्छा नहीं है। भोकाल के मुख से इतना ही निकला था कि कच्छपराज का क्रोध भीषण गर्जना से कांप उठी कच्छप नगरी की दीवारें। कच्छप नगरी में बाहरी प्राणी की इच्छा अनिच्छा नहीं, हमारे बनाए नियम चलते हैं और हमारे आदेश को जानते बुझते इनकार करना नियमों का उल्लंघन है, जिसका एक ही दंड है, तत्काल मृत्यु। ओ विचित्र था कच्छप नगरी का वह नियम, जिसे मानने के लिए विवश था भोकाल। ठीक है, मुझे आपका नियम स्वीकार है। बंदी को ले जाकर बंदीगृह में डाल दो, कल क्रूर कच्छप से इसका युद्ध होगा। क्रूर कच्छप, वह नाम सुनकर वहां मौजूद कछुआ मानवों के शरीर में भय की सनसनाहट दौड़ गई। शायद भोकाल पर भी उस नाम की वही प्रतिक्रिया होती अगर उसने उस क्रूर की एक को एक नज़र देख लिया था जिसने कल का युद्ध होने वाला था। भय से कांपते और भोकाल को दयनीय दृष्टि से देखते कछुआ मानवों की दशा बता रही थी कि आने वाला कल भोकाल पर बहुत भारी पड़ने वाला था, जिसका भोकाल को आभास कराया बंदीगृह के एक दयालु कछुआ सैनिक ने। युद्ध की स्वीकृति भरने के बाद अगर बाहरी प्राणी युद्ध लड़ने से इनकार कर देता है तो उसे तत्काल मृत्यु की जगह कुछ वर्षों के कारावास व हमारी नगरी के नियमों में प्रावधान है। तुम इस नियम तुम स्वयं को बचाने के लिए इस नियम का उपयोग कर कर सकते हो आगंतुक, क्योंकि क्रूर कच्छप से युद्ध करके तुम्हें भयानक मृत्यु के सिवा कुछ नहीं मिलने वाला। तुम उसे नहीं जानते, वह हमारी नगरी का बहुत ही भयंकर और क्रूर योद्धा है। समुद्र में बसी 105 नगरी उसके प्रकोप से थर थर कांपती है। अकेले क्रूर कच्छप हमारे के बल पर वे सभी नगरियां हमारी नगरी के अधीन है, क्योंकि जिस समय वह अपनी पूरी क्रूरता के रंग में रंग कर निकलता है तो अपने रास्ते में आई हर बड़ी से बड़ी अड़चन को चकनाचूर कर डालता है। धड़ाक। विशालकाय मछलियों को वस्त्रों की भांति फाड़ डालता है। भयंकर से भयंकर केकड़े को लहू से सराबोर कर देता है। मजबूत से मजबूत घोंघे को एक ही मुष्टि प्रहार से खील खील कर डालता है। भड़ाक। इसलिए मेरी बात मान लो और क्रूर कच्छप से युद्ध लड़ने से इनकार करके भयानक मृत्यु के स्थान पर कुछ वर्षों का कारावास चुन लो। आपने मुझ पर दया करके क्रूर कच्छप के बारे में बताया, इसके लिए धन्यवाद श्रीमान, परंतु अब मैं अपना विचार नहीं बदल सकता, क्योंकि ऐसा करके मैं कुछ वर्षों के लिए इस नगरी में कैद हो जाऊंगा, जबकि मुझे मात्र दस दिन में कंकालू सर्प को लेकर पृथ्वी पर वापस लौटना है। अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो मेरा वचन भंग होगा और मेरे लिए वचन भंग करना उस मृत्यु से अधिक भयानक है जो मुझे क्रूर कच्छप से लड़कर मिलेगी। मूर्ख है तू जो आत्महत्या करने की सोच रहा है, कल तू एक क्षण भी नहीं ठहर पाएगा क्रूर कच्छप के सामने।
ओह, जैसा सुना था उससे कहीं अधिक भयंकर और क्रूर दिखाई पड़ता है ये क्रूर कच्छप। इससे हारने का अर्थ साक्षात मृत्यु पर विजय पाने के समान होगा। भोकाल ने सैकड़ों युद्ध लड़े थे, हजारों प्रतिद्वंदियों को झूल चटाई थी, लेकिन यह मुकाबला उसके लिए अत्यंत कड़ा था और यह बात क्रूर कच्छप के पहले ही वार से स्पष्ट हो गई थी। धड़ाक, ओफ। अगले बार से भोकाल ने स्वयं को संभाला। ओह, क्रूर कच्छप के वह मुष्टि प्रहार अगर मेरे शरीर से टकरा जाता तो निश्चय ही कई हड्डियों का सूरमा बन जाता। धड़ाक। और अरे यह मैं क्या मूर्खता कर रहा हूँ, अपने मन मस्तिष्क पर क्रूर कच्छप के भय को हावी होने दे रहा हूँ, इस बात को भूल कर कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। धड़ाक, ओ। प्रत्युत्तर में भोकाल ने वह प्रहार करके क्रूर कच्छप को दिखा दिया। अगर वह बलशाली था तो वह कम वह भी नहीं था। अगर क्रूर कच्छप को बचने के लिए अपने शरीर को सिकोड़कर अभेद खोल में छिपा लेने की विलक्षण क्षमता थी तो उसके भी अंग अंग में प्रहार करने की विद्युतीय तेजी भरी थी। अब अगर क्रूर कच्छप में जबरदस्त मारक क्षमता थी तो वह भी बला की सहन शक्ति का स्वामी था। अगर क्रूर कच्छप के शरीर में अद्भुत शक्ति का स्रोत था तो उसके मस्तिष्क में भी कुशाग्र बुद्धि कूट कूट कर भरी हुई थी। अगर क्रूर कच्छप समुद्र के नीचे की दुनिया का सबसे बड़ा पराक्रमी था तो उसे भी पृथ्वी का महाबली कहा जाता था। अगर क्रूर कच्छप कभी पराजित नहीं हुआ था तो पराजय का मुंह उसने भी नहीं देखा था। दोनों लड़ते रहे और तब तक लड़ते रहे जब तक कच्छप राज के कंठ से ना गुजी वह बात, रुक जाओ। एक ही साथ ही दोनों पराक्रमी लौटे, रुके और एक ही साथ कच्छप राज की तरफ पलटे। नियमानुसार यह युद्ध दो दिन तक लड़ा जाता है और दो दिन की यह अवधि समाप्त हो चुकी है, इसलिए क्रूर कच्छप और आगंतुक का यह युद्ध बिना किसी परिणाम के समाप्त होता है। कच्छप राज के कंठ से निकलने वाले आगे के शब्द भोकाल की प्रशंसा से लबालब भरे हुए थे। हम आगंतुक की जितनी प्रशंसा करें कम है, क्योंकि आगंतुक के कारण समुद्र नगरियों के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि दो दिन लगातार चलने के पश्चात भी कोई युद्ध बिना किसी परिणाम के समाप्त हो गया। नव इतिहास रचने वाले आगंतुक, हम तुमसे अति प्रसन्न हैं, इसलिए हम तुम्हें मुक्त करने के पहले तुम्हें कोई अपनी पसंद का कोई उपहार देना चाहते हैं। कहो क्या चाहिए तुम्हें? मैं आपकी नगरी के विलक्षण स्मृतियों को उपहार में ले जाना चाहता हूँ, इसलिए मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि मेरी स्मृति को नष्ट न किया जाए। हम तुम्हारी बात नहीं टालेंगे आगंतुक, यहाँ की स्मृतियाँ सदा तुम्हारे मस्तिष्क में सुरक्षित रहेंगी।
परंतु तुम इन्हें किसी को न बता पाओ, इसलिए तुम्हारे मस्तिष्क में मानसिक अवरोध लगा देते हैं। अगर तुम्हारी हमारी नगरी के विषय में किसी को कुछ बताने की चेष्टा की तो तुम्हारे मस्तिष्क से प्रत्येक स्मृति नष्ट हो जाएगी। तुम्हें ना हमारे विषय में स्मरण रहेगा, ना अपने विषय में। अब से तुम हमारी नगरी के विशेष अतिथि ही हो, आगंतुक। जब तक तुम चाहो यहाँ रह सकते हो। धन्यवाद कच्छप नरेश, मैं यहाँ आतिथ्य भोगने नहीं, एक महत्वपूर्ण उद्देश्य पूरा करने आया हूँ और मेरा उद्देश्य है वह कंकालू सर्प। कहते हैं कि यह सर्प अत्यंत घातक और शिकारी प्रवृत्ति का है। मुझे इसे पकड़ने में पूरी सावधानी बरतनी होगी। कंकालू सर्प की तरफ हाथ बढ़ाता भोकाल पूरी तरह सतर्क था, लेकिन इसका क्या किया जाए कि कंकालू में विद्युत को भी मात कर देने वाली तेजी भरी हुई थी। भोकाल की जंघा में अपने दांत गड़ाने के बाद वह वहां से बच निकलता। भोकाल ने उसे इतना अवसर नहीं दिया। झपटकर भोकाल ने उसे फनों को अपने हाथों में दबोच लिया। दूसरे ही क्षण भोकाल किसी मदमस्त शराबी की भांति झूम उठा। ओह, कंकालू सर्प के तीक्ष्ण विष ने मेरे शरीर पर अपना प्रभाव दिखाना आरंभ कर दिया है। मेरे पास समय बहुत कम है, इसलिए मुझे इसे लेकर तुरंत ही वापस लौटना होगा, ताकि मेरे वचन की लाज और प्रवीण कुमार जी के पुत्रों की प्राण बच सके। ईश्वर का लाख लाख धन्यवाद है महाबली, सही समय पर कंकालू सर्प को लेकर आ गया। भोकाल को देखकर जहां उसके चाहने वाले खुशी से भर उठे, वह ईर्ष्या की आग में बुरी तरह जल उठा Durgama. Bhokal पाताल लोक के कंकालू सर्प को वापस लेकर आया है, इसका मतलब कि वह परीक्षा में उत्तीर्ण हो गया। नहीं नहीं, अभी वह परीक्षा में उत्तीर्ण कैसे हो सकता है? परीक्षा अभी समाप्त कहाँ हुई? अगर यूँ कहें तो एकदम उत्तम होगा कि परीक्षा के कठिन चरण तो अभी आरंभ हुआ है, क्योंकि हा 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 हा। इधर दुर्गमा अपनी योजना के अगले चरण को पूरा करने निकल पड़ा और उधर भोकाल उसके शुभचिंतकों ने घेर लिया। ओह, महाबली का सारा शरीर नीला पड़ा हुआ है और यह विष निसंदेह ही कंकालू नामक इस सर्प का है। यह तो विष का प्रभाव है। ओह, इस सर्प के विशेष का विष का काट मिलना अत्यंत दुष्कर है। कोई दूसरा नहीं प्रवीण कुमार जी, अगर पतालू सर्प के विष की काट कंकालू सर्प का विष हो सकता है तो कंकालू का विष का काट पतालू का विष हो सकता है। पतालू सर्प कहाँ है, उसे जलाओ जल्दी। मैं उन्हें उसे एक मर्तबान में बंद करके सुरक्षित रखा है। मैं अभी उसे लाता हूँ महाबली। प्रसन्नचित भाव से पतालू को लेने दौड़ा सेनापति प्रवीण कुमार और कुछ क्षणों बाद ही वह बदहवास सा वापस लौटा। पतालू सर्प गायब है।
सेनापति प्रवीण कुमार ने उन शब्दों ने वहाँ ज्वालामुखी के फटने से विस्फोट किया, जबकि सभी आंखों में भय का तूफान लिए पलटे अपने उस रक्षक की तरफ जो कंकालू सर्प के उस विष के प्रभाव से बुरी तरह तड़प रहा था, जिसका एकमात्र काट थी पतालू सर्प की विष। लेकिन पतालू सर्प तो गायब गायब था। भोकाल कंकालू के विष से मृत्यु के पास पहुंचा या दुर्गमा की परीक्षा के अगले चरण में फंसकर। जानने के लिए पढ़ें मृत्युंजय। गाइज आपको ये कॉमिक्स कैसी लगी, आप लोग लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह अपना प्यार दुलार देते रहिए दोस्तों। आज आपको होली और आपके परिवार को मुबारकबाद हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही।